तो अब हम देखते हैं एलिमिनेशन रिएक्शंस, ठीक है। इन रिएक्शंस को बीटा एलिमिनेशन भी कहा जाता है या डी हाइड्रो हैलोजनेशन भी कहा जाता है, डी हाइड्रो हैलोजनेशन रिएक्शन, ठीक है। कैसे होती है ये हम करते हैं डिस्कस। सबसे पहली बात, <clears throat> जो अल्काइल हैलाइड्स या अराइल हैलाइड्स हैं, इनकी रिएक्शन को कराते हैं स्ट्रॉन्ग बेस के साथ। किसके साथ कराते हैं? स्ट्रॉन्ग बेस के साथ। जनरली अल्कोहलिक के ओ एच लिया जाता है, ठीक है। और इस रिएक्शन को कहा जाता है dehydrohalogenation reaction, dehydrohalogenation reaction. तो क्या होता है इसमें देखो, जो भी बेस है वो पड़ोसी जिसको, जिससे हैलोजन जुड़ा है उसको बोलते हैं अल्फा, और जिससे हाइड्रोजन जुड़ा है पड़ोसी कार्बन से, ठीक है, उसको बीटा कार्बन कहते हैं। अब यहां पर क्या होगा देखिए, जो बेस है OH माइनस वो बीटा कार्बन से H निकालने की कोशिश करेगा और अल्फा कार्बन लीविंग ग्रुप निकालने की कोशिश करेगा, ठीक है। तो इस तरीके की ट्रांजिशन स्टेट इसमें बनती है जिसमें जो बेस है वो यहां से H के साथ बॉन्ड बनाता है और C और H के बीच का बॉन्ड टूटने लगता है और कार्बन और क्लोरीन के बीच का बॉन्ड टूटने लगता है और कार्बन और कार्बन के बीच बॉन्ड बनने लगता है। मतलब ये लिविंग ग्रुप की तरह जाने लगता है अल्फा से और बीटा कार्बन से H जाने लगता है और अल्फा और बीटा के बीच में डबल बॉन्ड बनने लगता है, ठीक है। तो यहां पर इस पोजीशन को हम कहते हैं ट्रांजिशन स्टेट। क्या कहते हैं? Transition state. और अल्फा के और बीटा के बीच में बॉन्ड बन जाएगा और बन जाएगा अल्कीन। क्या बन जाएगा? अल्कीन बन जाएगा। तो H plus और बेस H2 बना लेंगे, Cl minus यहां से चला जाएगा, ठीक है। तो इस रिएक्शन को बोलते हैं डीहाइड्रोहेलोजनेशन, क्योंकि हाइड्रोजन और हैलोजन यहां से निकल जाते हैं, ठीक है। और इसीलिए इसको हम कहते हैं डीहाइड्रोहेलोजनेशन रिएक्शन। तो यहां पर आ जाएगा बच्चों H2O और KCl, ठीक है। अब हम बात करते हैं, अगर हमारे पास ऐसा अल्कीन मतलब अल्काइल हैलाइड होता जिसमें अनसिमेट्रिकल ग्रुप्स रहते, जैसे मान लो ये है, और इसकी रिएक्शन को अगर हम कराते हैं किससे, अल्कोहलिक KOH से, ठीक है, हाई टेम्परेचर पर ये रिएक्शंस करानी पड़ती है क्योंकि एक मॉलिक्यूल के दो टुकड़े हो रहे हैं तो उसके लिए एनर्जी चाहिए, ठीक है, इस मॉलिक्यूल के दो टुकड़े हो रहे हैं तो इसके लिए हमें एनर्जी चाहिए, दो दो सिग्मा बॉन्ड ब्रेक करने हैं तो एनर्जी की रिक्वायरमेंट बहुत ज्यादा है, ठीक है। तो अब क्या होगा बताओ, यहां से अल्फा से लिविंग ग्रुप जाएगा, बीटा से H और इस बीटा से भी H जा सकता है, और हमें दो प्रोडक्ट यहां पर मिलेंगे, CH2 double bond C, CH3, CH2, CH3, और एक प्रोडक्ट ये मिलेगा CH3, C, CH3, double bond CH, CH3। तो इन दोनों प्रोडक्ट्स में से अगर हम देखें तो यहां पर अल्फा एच पांच है, ठीक है, अल्फा एच पांच है और यहां अल्फा एच नाइन है, ठीक है। और ये बच्चों मोर स्टेबल है, ये क्या है, मोर स्टेबल है, और इसी को जो मोर स्टेबल है इसी को बोला जाता है मेजर प्रोडक्ट, या इसे सेटजेफ अल्कीन कहा जाता है, सेटजेफ अल्कीन, ठीक है। इसके अंदर अल्फा कार्बन, ये है अल्फा कार्बन, ये अल्फा एच फाइव है, ये लेस स्टेबल है, ये लेस स्टेबल है, इसे कहा जाता है माइनर प्रोडक्ट और इसे हॉफमैन अल्कीन कहा जाता है, हॉफमैन अल्कीन कहा जाता है, ठीक है। तो बच्चों ये इंपॉर्टेंट बातें हैं, मैंने पूरी समझा दी आपको, ये थ्योरी के फॉर्म में छोटू छोटू सा लिखा है, इसको एक बार आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। ये भी पढ़ लेना। स्ट्रॉन्ग बेस हमें चाहिए एलिमिनेशन के लिए, ठीक है। मॉडरेट या जो हमने न्यूक्लियोफाइल पढ़े थे टेबल बना के, उससे सब्सटीट्यूशन होता है, एक बार आप पढ़ लेना, ठीक है। इसके बाद है बच्चों रिएक्शन विथ मेटल्स। तो ये थोड़ा सा एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको डिस्कस करते हैं कि जैसे अगर हम किसी अल्काइल हैलाइड की रिएक्शन, एक एग्जांपल ही दे रखा है, CH3 CH2 Cl की रिएक्शन किसी मेटल से कराते हैं, लेट से मैग्नीशियम से, और ये पूरा प्रोसेस ईथर में कराया जाता है, no water should be present, इसलिए लिखा है ड्राई ईथर, ठीक है। तो जो मेटल होते हैं वो क्या करते हैं, ऑक्सीडाइज हो जाते हैं और ये बनाते हैं Mg2 plus और टू इलेक्ट्रॉन, ये ऑक्सीडाइज हो जाते हैं। इन इलेक्ट्रॉन्स की प्रेजेंस में जो अल्काइल हैलाइड्स हैं, कार्बन पर डेल्टा प्लस रहता है, क्लोरीन पर माइनस, तो ये इलेक्ट्रॉन गेन कर लेते हैं, ठीक है, इलेक्ट्रॉन गेन कर लेते हैं, ये लिविंग ग्रुप की तरह चला जाता है। तो पहले सिंगल इलेक्ट्रॉन गेन करके ये फ्री रेडिकल बना लेते हैं, एक और इलेक्ट्रॉन गेन करके ये एनायन बना लेते हैं। देखो दो माइनस चार्ज है, यहाँ पर भी वन माइनस इस पर, वन माइनस इस पर बना लेते हैं, और इनके बीच में हम चार्ज को बैलेंस करने के लिए ऐसा लिख देते हैं C H three C H two minus, M G two plus, C L minus. और ये है बच्चों ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट बनाया जाता है अल्काइल हैलाइड्स से in the presence of magnesium and dry ether. ऐसे कंपाउंड्स को ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स कहते हैं क्योंकि कार्बन और मेटल के बीच में बॉन्ड है, इसीलिए ये कंपाउंड कौन सा है, ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड है। ठीक है, बढ़ते हैं आगे। इसके बाद ये बच्चों ने पूरा थ्योरी है, इसको पढ़ लेना। ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड जो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट है ये वाटर से रिएक्शन कर जाता है। ध्यान से देखो, मान लो हमारे पास ये आर एम जी एक्स है, तो जब आर एम जी एक्स को हम क्या करते हैं, ईथर से बाहर निकाल के वाटर में डाल देते हैं या एच टू ओ से इसकी रिएक्शन को कराने की कोशिश करते हैं, तो ये जो बेस है ये यहां से H plus निकाल लेता है और ये क्या बना लेता है, आर एच, और क्या बना लेता है, ओ एच माइनस, और क्या बना लेता है, एम जी प्लस टू, और क्या बना लेता है, सी एल माइनस। ठीक है, तो ये बेस है, आर माइनस बेस है, ये H plus छोटू एटम है, बेबी एटम है, और बेबी को बेस पसंद है। ठीक है, तो आर एच बना लेता है और इसको ऐसे बैलेंस करने के लिए अपन ऐसे लिख दें M G two plus O H minus C L plus, काम हो गया। ठीक है, तो ये थोड़ा ध्यान रखना है कि इससे बन जाता है अल्केन। क्या बन जाता है, अल्केन। सिर्फ वाटर ही नहीं, अल्कोहल में से भी एच निकाल लेता है, अमीन में से भी एच निकाल लेता है। ठीक है, और यही सब इसमें दिया हुआ है। ठीक है, सेकेंड रिएक्शन जो काम की है वो है बच्चों वुड्स रिएक्शन। एक बार मैं वुड्स रिएक्शन आपको थोड़ी समझा भी देता हूं। तो वुड्स रिएक्शन जो है, Wurtz reaction is the reaction of alkyl halides. ये किसकी रिएक्शन है, अल्काइल हैलाइड्स की रिएक्शन है, और ये हम कराते हैं sodium in the presence of dry ether. किससे कराते हैं, ड्राई ईथर से। तो इससे क्या होता है, टू एन ए सी एल बाहर हो जाता है और यहां क्या बन जाता है, alkane R R plus two N A C L. For example यहां पर हमने लिया C H three C L और रिएक्शन करा दी किससे, टू एन ए और C L C H three से। ठीक है, ड्राई ईथर, ड्राई ईथर, ठीक है, पानी नहीं होना चाहिए। तो इससे क्या बन जाएगा, एन ए सी एल बाहर हो जाता है और क्या बन जाता है, C H three C H three और बन जाता है टू एन ए सी एल। ठीक है, ये बन जाता है। ऐसा कैसे होता है देखते हैं। सोडियम आप जानते ही हो मेटल है, ये ऑक्सीडाइज हो जाता है, क्या बना लेता है, two N A plus plus electron. ठीक है, इन इलेक्ट्रॉनों को किसका सहारा, इलेक्ट्रॉन मतलब नेगेटिव चार्ज, यहां पर पोलैरिटी हम डिस्कस कर चुके हैं, तो ये इलेक्ट्रॉन यहां पहुंच गया, ये लिविंग ग्रुप है, भाग जाता है, तो यहां बन जाता है सी एल माइनस और क्या बन जाता है सी एच थ्री डॉट। ठीक है, तो दो मॉलिक्यूल है, दो इलेक्ट्रॉन गेन करते हैं, दो सी एल माइनस, दो सी एच थ्री डॉट। ठीक है, और ऐसे C H three dot और सी एच थ्री डॉट ये आपस में जुड़ जाते हैं, एक एक इलेक्ट्रॉन दोनों लेके आते हैं, शेयर कर लेते हैं और ये बना लेते हैं। ठीक है, तो बहुत सिंपल सा इसका फ्री रेडिकल मैकेनिज्म है। हालांकि NCERT में नहीं दिया है, बट फिर भी मैंने आपको समझाने के लिए बता दिया। तो मैं कैसे समझा पाता इसको, तो ये reaction two N X plus this, इससे बनता है आर आर। ठीक है, तो बढ़ते हैं बच्चों आगे। अब दूसरी जो रिएक्शंस हैं ये हम हेलो अरीन पर देखते हैं। हेलो अरीन में ये जो दिया हुआ है इसको मैं पहले समझा देता हूं। ये एस एन वन और S N two reaction show नहीं कर पाता है। एक्चुअली क्या है, ये एस एन वन भी शो नहीं करता है और एस एन टू भी ये शो नहीं करता है। उसका कारण यह है कि जो क्लोरीन पर लोन पेयर है और यहाँ पाई बॉन्ड है, ये आपस में शो करते हैं रेजोनेंस। ठीक है, रेजोनेंस इफेक्ट शो करते हैं। यहाँ प्लस और यहाँ आ जाता है माइनस। तो कार्बन और क्लोरीन के बीच में यहाँ पर दो बॉन्ड आ गए। पहले क्या था, सिंगल था, अब रेजोनेंस से दो बॉन्ड आ गए और इसमें स्ट्रॉन्गर हो गया बॉन्ड कार्बन क्लोरीन के बीच में, और इसको कहते हैं हम डबल बॉन्ड कैरेक्टर। क्या कहते हैं, डबल बॉन्ड कैरेक्टर। और इस डबल बॉन्ड कैरेक्टर की वजह से ये बॉन्ड स्ट्रांग है और स्ट्रांग होने की वजह से ये कभी S N one S N two reaction show नहीं करता है। ठीक है, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, ये दिए हुए हैं रेजोनेंस इफेक्ट की वजह से। ठीक है, ये हेलो अरीन में एस पी टू कार्बन है, अल्काइल या हेलो अल्केन में एस पी थ्री है, तो ये तो शो कर पाता है S N one S N two, लेकिन ये शो नहीं कर पाता है। ये पूरा देखिएगा, instability of this and formation of double bond. Okay, और कौन सी रिएक्शंस हैं जो ये शो करते हैं? ये शो करते हैं रिप्लेसमेंट, किसका, क्लोरीन का, किससे, OH से, मतलब न्यूक्लियोफाइल से। और ये रिएक्शन हमने कराई हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर पर। बच्चों इस रिएक्शन का नाम भी याद रखना, इसको बोलते हैं Dow process. So Dow process जो है ये काम आता है क्लोरोबेंजीन को फिनॉल में कन्वर्ट करने के लिए। ठीक है, क्लोरोबेंजीन से फिनॉल बनाने के लिए काम में आता है। पहले मैं बच्चों इसका सिखाऊंगा आपको मैकेनिज्म और फिर इस पेज पर वापस आऊंगा। हालांकि NCERT में भी दिया है, बट पहले मैं आपको अच्छे से इसका मैकेनिज्म समझा देता हूं। ठीक है बच्चों, तो ये पहले मैं आपको सिखाता हूं इसका मैकेनिज्म। ठीक है, तो मैकेनिज्म अपन देखते हैं। ये तो हमको समझ में आ गया कि इसमें एस एन वन और एस एन टू रिएक्शन नहीं हो सकती है।
मगर इस पर है डेल्टा माइनस, इस पर है डेल्टा प्लस चार्ज, तो जो न्यूक्लियोफाइल है, ठीक है, वो जाकर के इससे रिएक्शन कर सकता है। और अगर ऐसा होता है तो कार्बन क्लोरीन के बीच में पहले से एक बॉन्ड है, एक और बन जाता है इस तरीके से। और क्योंकि इस कार्बन के चारों बॉन्ड बन जाएंगे न्यूक्लियोफाइल के आने से, तो ये दोनों इलेक्ट्रॉन यहां आ जाते हैं, ठीक है। अब ये इलेक्ट्रॉन रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बना सकते हैं कुछ इस तरीके से। मैंने आपको ट्रिक भी बता रखी है पहले, इस तरीके से अपन बना सकते हैं। वन है, ये टू है, थ्री है, डबल बॉन्ड आ जाएगा वन टू के बीच में और थ्री पर आ जाएगा लोन पेयर, ठीक है। फिर एक और इसका आर एस हम ऐसे बना सकते हैं। तो ये जो प्रोसेस है, इस प्रोसेस को हम कहते हैं एडिशन। क्या कहते हैं? एडिशन। न्यूक्लियोफाइल जुड़ गया, ठीक है, एडिशन कहते हैं। और दूसरी जो स्टेप होती है इसको हम कहते हैं एलिमिनेशन। क्या कहते हैं? एलिमिनेशन। इसमें ये इलेक्ट्रॉन करता है डोनेट और ये बाहर हो जाता है और इस तरीके से रिएक्शन होती है। ये normal S N one S N two की तरह रिएक्शन नहीं हो पाती है, ठीक है। एक बात। दूसरी बात, यहां पर NO2 group अगर रहता तो NO2 group रहता तो इलेक्ट्रॉन विड्रॉ करता तो इस कार्बेनायन की स्टेबिलिटी को बढ़ाता, या यहां NO2 रहता तो स्टेबिलिटी को बढ़ाता, या यहां एनायन रहता NO2 रहता तो स्टेबिलिटी को बढ़ाता। तो जितने ज्यादा NO2 present होंगे इसके रिस्पेक्ट में ऑर्थो या पैरा पोजीशन पर, उतनी ही कार्बेनायन की स्टेबिलिटी बढ़ेगी और उतना रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ेगा और उतने कम टेम्परेचर पर हमको रिएक्शन करा सकते हैं। ध्यान से देखिए, यहां पर अगर दो NO2 है तो ये रिएक्शन 368 केल्विन पर हो रही है, एक NO2 है तो 443 केल्विन पर हो रही है, लेकिन अगर NO2 नहीं है तो बहुत हाई टेम्परेचर पर रिएक्शन को करवाना पड़ रहा है। अच्छा, एक और बात, अगर इसमें तीन तीन NO2 हो जाएंगे जैसे इसमें, तो सिंपल गर्म करने पर भी रिएक्शन हो जाती है। और बच्चों ये सिखाया हुआ है बच्चों मैकेनिज्म, यहां पर जो मैंने सिखाया, मैंने यह लिखा है, जनरली ये रिएक्शन कराने के लिए ऑर्थो या पैरा पर NO2 को लगाना पड़ता है। NO2 is electron withdrawing group, तो यहां पर अगर NO2 लगा रहता है, NO2 लगा रहता है तो इलेक्ट्रॉन को विड्रॉ करता है, और विड्रॉ करता है तो स्टेबिलिटी को बढ़ाता है, स्टेबिलिटी को बढ़ाता है और रिएक्शन के रेट को भी बढ़ाता है, ठीक है। तो ये बच्चों यहां पे समझाया हुआ है पूरा मैकेनिज्म जो मैंने आप लोगों को सिखाया सीधे तरीके से, ठीक है। तो ये आपको दिखाया हुआ है, आप ध्यान रखना। तो ये रिएक्शन जो है इसमें मेटा पर अगर लगा दें हम, जैसे Cl के रिस्पेक्ट में मेटा पे है, तो कार्बन यहां आया फिर यहां आया, तो इस पे कोई फायदा नहीं हुआ। इसका मतलब मेटा पर NO2 लगाने से कोई फायदा नहीं है। कहां लगाना पड़ता है रिएक्शन को कराने के लिए, कहां लगाना पड़ता है? ऑर्थो पर या दोनों ऑर्थो पैरा पर या सारी पोजीशंस पर, तब रिएक्शन हो पाती है, ठीक है। तो जैसे तीनों पोजीशन पे लगा दिया, दोनों ऑर्थो और एक पैरा, तो रिएक्शन हो पाती है। तो इस तरीके की रिएक्शन हमने सीखी, लेकिन बच्चों मेटा पे लगाने का कोई फायदा नहीं होता है, और यही चीज यहाँ पर समझाई हुई है, क्योंकि कार्बेनायन या तो ऑर्थो पर आएगा या पैरा पर आएगा, इसके सामने तो आएगा नहीं, तो NO2 के लगे होने का कोई फायदा नहीं होगा, ठीक है। अब बढ़ते हैं बच्चों आगे। ये नेक्स्ट है इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, ठीक है। इसको भी मैं आपको पहले समझा देता हूं। तो बच्चों जो क्लोरीन है अगर बेंजीन से डायरेक्टली जुड़ा हुआ है तो इसको बोलते हैं हेलो अरीन। क्या बोलते हैं? हेलो अरीन बोलते हैं। जब हम इसका आरएस बनाते हैं तो जो लोन पेयर है वो बेंजीन के साथ शो करता है रेजोनेंस। तो यहां पर आएगा लोन पेयर ऑर्थो पर, और ये लोन पेयर पैरा पर भी आएगा, और फिर ऑर्थो पर अपन बना सकते हैं, ठीक है, ऑर्थो पर भी इसको ले जा सकते हैं। तो इसका मतलब क्लोरीन SN1 SN2 तो शो कर नहीं रहा, लेकिन ऑर्थो और पैरा पोजीशन पर नेगेटिव चार्ज जरूर प्रोड्यूस कर रहा है, ठीक है। तो अगर मान लीजिए कि कोई इलेक्ट्रोफाइल आया, इलेक्ट्रोफाइल जानते हो जो इलेक्ट्रॉन लवर होते हैं या जो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होते हैं, जैसे बच्चों NO2 plus, जैसे Cl plus, जैसे R plus, RCO plus, ठीक है, SO3, ये सब क्या है? इलेक्ट्रोफाइल हैं। तो ये कौन सी पोजीशन को पसंद करते हैं? ऑर्थो और पैरा पर जाकर के जुड़ जाते हैं। कैसे जुड़ते हैं मैं आपको बताता हूं, ध्यान दीजिए कि जैसे मान लो कोई इलेक्ट्रोफाइल आया तो वो देखेगा कि यार कहां माइनस चार्ज ज्यादा है, उसने देखा यार ऑर्थो और पैरा पे ज्यादा है, तो जा करके जुड़ गया कहां पर, या तो ऑर्थो पर या पैरा पर। तो इलेक्ट्रोफाइल आया जी, ये दोनों इलेक्ट्रॉन इस पर आए और ये जाकर के इलेक्ट्रोफाइल इसके साथ बॉन्ड बना लिया, एक H था, एक इलेक्ट्रोफाइल भी यहां आकर के जुड़ गया और इस पर प्लस चार्ज आ गया, ठीक है। अब सुनो की सर प्लस चार्ज कैसे आया? ये दोनों pi electron, my pi bonded electron मैंने इस कार्बन पर लिए, ये समझाने के लिए बता रहा हूं। यहां प्लस, यहां माइनस आ गया, यहां पे पहले से हाइड्रोजन भी, ये भी ध्यान रखना। फिर इस लोन पेयर ने इलेक्ट्रोफाइल के साथ बॉन्ड बनाया, तो यहां H भी है और E भी है, ठीक है। ये बन गया बच्चों, ठीक है, इंटरमीडिएट। और इस इंटरमीडिएट के बाद जो सेकेंड स्टेप होती है उसमें अगर यहां से H प्लस चला जाए तो ये दोनों इलेक्ट्रॉन कार्बन को दे जाएगा, ठीक है। यहां पर आ जाएगा लोन पेयर या माइनस, यहां प्लस है, तो ये आपस में बना लेंगे, डबल बॉन्ड बना लेंगे इस तरीके से, और H प्लस यहां से हो जाएगा बाहर, E प्लस यहां पर रह जाएगा। देखा जाए तो जो पहली स्टेप है जिसमें ये जाकर के E प्लस जुड़ा था, ये रिएक्शन की स्लो स्टेप होगी। कौन सी स्टेप होगी? स्लो स्टेप होगी, ठीक है। और ये रिएक्शन की फास्ट होगी स्टेप, ठीक है। ये आरडीएस कहलाएगी। ऐसा इसलिए क्योंकि ये है अरोमेटिक और इसका नेचर है नॉन अरोमेटिक। ये है अरोमेटिक, इसका नेचर है नॉन अरोमेटिक। ये नॉन अरोमेटिक है और इसका नेचर है बच्चों अरोमेटिक। तो ओवरऑल जो फर्स्ट स्टेप है वो स्लो है, और इस तरीके की जो रिएक्शन है इसका मैकेनिज्म है electrophilic, electrophilic substitution, electrophilic substitution reaction. क्या नाम है इसका? इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन नाम है, ठीक है। तो ये जो रिएक्शन है इसमें Cl के रिस्पेक्ट में या तो ऑर्थो पर या पैरा पर लगते हैं। तो हमारा जो चैलेंज रहता है वो ये रहता है कि बच्चों हम इलेक्ट्रोफाइल को कैसे बनाएं, ठीक है। NO2 प्लस को, Cl प्लस को, R प्लस को, RCu प्लस को कैसे बनाएं, और एक बार बन गया तो फिर ऑर्थो पैरा पर लगा दें। तो यही चीज यहां पे समझाई हुई है, electrophilic substitution reaction in halobenzene. Ortho और पैरा पर इलेक्ट्रोफाइल आना पसंद करते हैं क्योंकि यहां पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा होती है, मगर मेटा पर तो कोई नेगेटिव चार्ज नहीं आ रहा है तो वहां पर इलेक्ट्रोफाइल नहीं आते हैं। अब बच्चों ये रिएक्शंस जो मैंने आपको समझाई, ये देखो यहाँ पे हेलोजनेशन बनाया हुआ है Cl2 और FeCl3 के साथ, यहाँ तो ऑर्थो यहाँ पैरा। तो बस एक चीज अब आप और याद रखना, जो Cl2 है इसमें क्लोरीन के पास तीन लोन पेयर, इसमें क्लोरीन के पास तीन लोन पेयर, रिएक्शन हमने करा दी किसके साथ, FeCl3 के साथ, इसके पास है वेकेंट ऑर्बिटल, ये टूटेगा कैसे, Cl प्लस और FeCl4 माइनस, FeCl4 माइनस, ठीक है। तो ये दोनों इलेक्ट्रॉन लेगा, Cl माइनस इसके साथ Fe के साथ बॉन्ड बना लेगा, और Cl प्लस हमको चाहिए भी था, यही हमारा इलेक्ट्रोफाइल है, ये ऑर्थो और पैरा पर जा करके और बॉन्ड बना लेगा। ऑर्थो वाला माइनर बनेगा क्योंकि यहाँ पर जो स्टेरिक क्राउडिंग है Cl प्लस के लिए वो ज्यादा होगी क्योंकि पहले से एक एटम है, और ये मेजर बनेगा पैरा वाला, ठीक है। दूसरा है देखो बच्चों नाइट्रेशन। नाइट्रेशन में HNO3 और H2SO4 लिया, तो HNO3 का जो स्ट्रक्चर है वो कुछ ऐसा होता है, इस पर H2SO4 अपना H प्लस डोनेट कर देता है और इस तरीके से ये ऑक्सीजन इसके साथ बॉन्ड बना लेता है। छोटू एटम है, ये बेस है, ये बेबी एटम है, बेबी को बेस पसंद है, ठीक है, ऐसा बॉन्ड बना लेता है।
और फिर क्या होगा, ये इलेक्ट्रॉन लेके चला जाएगा तो यहां आ जाएगा H2O और यहां आ जाएगा NO2 plus, और NO2 plus है इलेक्ट्रोफाइल और ये ऑर्थो और पैरा पर जाकर के जुड़ जाएगा। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट चैलेंज क्या है, इलेक्ट्रोफाइल बनाना, ऑर्थो वाला माइनर है और पैरा वाला मेजर है। ठीक है, तीसरा है बच्चों सल्फोनेशन। सल्फोनेशन के लिए क्या काम में लेते हैं, H2SO4। H2SO4 का ये स्ट्रक्चर होता है, ये H plus के साथ, ठीक है, ये भी बेस है, ये बेबी एटम है, ये बना लेगा बॉन्ड। अब जैसे मैंने यहां से H2O निकाला था, ठीक है, यहां से भी आप H2 निकाल लीजिए, तो यहां पे बन जाएगा H2O और बन जाएगा SO3 और H plus. और ये जो H plus है, सॉरी जो SO3 है, ये इलेक्ट्रोफाइल है, ये जाकर के जुड़ जाता है बेंजीन से, आइदर ऑर्थो और पैरा। ठीक है, ऑर्थो वाला माइनर है और पैरा वाला मेजर है। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट बात है कि भैया इलेक्ट्रोफाइल कैसे बने, क्लोरिनेशन में Cl plus कैसे बना, नाइट्रेशन में NO2 plus कैसे बना, सल्फोनेशन में SO3 कैसे बना। ठीक है, एक बार ये आ गया तो मजा आ गया। इसके बाद बच्चों ये रिएक्शन है फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलेशन, इसके अंदर काम में लेते हैं CH3L3 या RCl AlCl3। तो आप इसमें देखो ध्यान से, CH3Cl हमने लिया, रिएक्शन कराई किससे, AlCl3 से। मैंने डब्बा बना दिया, इसका मतलब इसके पास वेकेंट ऑर्बिटल है, ये टूटता है कैसे, CH3 plus और AlCl4 minus. अब बच्चों बन गया इलेक्ट्रोफाइल, या तो ये ऑर्थो पर या पैरा पर जाकर के जुड़ जाता है। ठीक है, इसके बाद देखते हैं बच्चों CH3 COCl, इसकी रिएक्शन हमने कराई किससे, AlCl3 से। तो ये क्या बनाता है, CH3 C double bond O plus और AlCl4 minus. बच्चों बन गया इलेक्ट्रोफाइल, या तो ऑर्थो पर या पैरा पर जुड़ जाता है, ऑर्थो माइनर है पैरा मेजर है, ऑर्थो माइनर है पैरा मेजर है। तो इसको बोलते हैं फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन। ऊपर वाली जो रिएक्शन है ये कहलाती है Friedel Craft alkylation, Friedel Craft alkylation. और जो नीचे वाली रिएक्शन है ये कहलाती है Friedel Craft, Friedel Craft acylation. ठीक है, दोनों इंपॉर्टेंट है, फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलेशन और फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन। इसके बाद बच्चों ये कुछ कुछ क्वेश्चंस हैं, ये आप लोग बना के देखिएगा। एक रिएक्शन और है, जैसे अपन ने वुड्स रिएक्शन पढ़ी थी, यहां पर है वुड्स फिटिग रिएक्शन। यहां पर एक हेलो अरीन लिया, एक हेलो अल्केन लिया, दोनों की रिएक्शन सोडियम ईथर से करा दी। इसको मैं थोड़ा अलग तरीके से लिख देता हूं, ध्यान से देखिए। तो अगर हमने बच्चों यहां पर एक हेलो अरीन लिया, देखो बच्चों haloarene S N one S N two show नहीं करते हैं, मगर मेटल के साथ रिएक्शन जरूर शो करते हैं। तो इसकी रिएक्शन अगर हमने ड्राई ईथर में सोडियम के साथ करा दी तो यहां से NaCl बाहर और ये बन जाएगा बेंजीन के साथ CH3। और अगर हमने बच्चों यहां पर हेलोअरीन लिया, सोडियम के साथ रिएक्शन करा दी, तो इससे क्या होगा, दो बेंजीन आपस में जुड़ जाती हैं, ठीक है, ऐसे। तो बच्चों एक अल, एक हेलो हेलोअरीन है, एक हेलोअल्केन है, तो ये प्रोडक्ट बनता है, इसको बोलते हैं वुड्स फिटिक। और दोनों अगर हेलोअरीन है तो ये प्रोडक्ट बनता है, इसको बोलते हैं फिटिग रिएक्शन, ठीक है। तो ऐसे याद रखना, मैंने आपको शॉर्ट ट्रिक बता दी है, ये वुड्स फिटिग और ये फिटिग, ठीक है। बढ़ते हैं बच्चों आगे, नेक्स्ट इस पे क्वेश्चंस करिएगा, ये थोड़ा सा रिवीजन करने की बातें हैं, इसमें ऐसा कुछ समझाने वाली बात है नहीं, ये पढ़िएगा। इसके बाद बच्चों ये C H C L three का ये ऑक्सीडेशन, ये ध्यान रखना, इसमें भी कुछ समझाने जैसा है नहीं। ये फॉस्जीन बनाता है, क्या बनाता है, फॉस्जीन बनाता है, इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखना। और इसके बाद बच्चों ये थोड़ा पढ़ने की चीज़ें देखना। एक बच्चों इसमें स्ट्रक्चर में बताना चाह रहा था, तो ये पूरा पढ़ना, ये डीडीटी का स्ट्रक्चर है, ये भी बच्चों याद रखना, ठीक है। डीडीटी का स्ट्रक्चर भी याद रखना, मैं आपको थोड़ा ट्रिक्स से बता देता हूं। तो इसमें काम में लेते हैं C L C C L C L C double bond O H, और इस कंपाउंड का बच्चों नाम है क्लोरल। क्या नाम है, क्लोरल, ठीक है। और इसकी रिएक्शन को कराते हैं क्लोरोबेंजीन से, तो यहाँ H, यहाँ H, ये पानी निकल जाता है इसमें से, ठीक है। तो यहाँ पर जो बनता है, बनता है वो ये बनता है, ये कंपाउंड बनता है, ठीक है। तो इसको बोलते हैं हम di chloro diphenyl trichloro ethane, ठीक है। इसीलिए इसका शॉर्ट फॉर्म क्या है, डीडीटी है, ठीक है। मैं आपको बताता हूं इसको क्या बोलते हैं, di chloro diphenyl trichloro ethane, और इसीलिए इसका नाम क्या पड़ा, डीडीटी, ठीक है। तो बच्चों ये है कंप्लीट मेरी तरफ से, जो भी काम की चीजें थी वो सारी हमने डिस्कस कर ली, ठीक है। और अब हम नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करेंगे और वो है कौन सा, alcohol, ether and phenol. Okay students.